नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं crime tak, मेरे साथ प्रवेश पांडे। आज बड़ा इंपॉर्टेंट डिस्कशन हम करने आए हैं। दरअसल हम इसकी सीरीज चलाएंगे और आपको एक एक सेक्शन के बारे में बताएंगे कि छेड़छाड़ क्या होती है, रेप क्या होता है, और क्या सिर्फ बोलने से अगर महिला के खिलाफ आपत्तिजनक कुछ बोलते हैं तो क्या हमें सज़ा हो सकती है, क्या बोलने से सज़ा हो सकती है, क्या महिला को अगर हमने टच कर दिया तो क्या सज़ा हो सकती है, और अगर रेप कर दिया तो क्या सज़ा हो सकती है। और ये दिमाग में जब विचार आते हैं तो ये इसके पीछे साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर क्या होता है, तमाम बातें हम डिस्कस करेंगे। लेकिन सबसे पहले परिवेश एक केस के बारे में आपको बताएंगे।
बिल्कुल, बॉम्बे हाई कोर्ट का आज का जो एक फैसला है केस को लेकर वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कुछ साल पहले एक लड़की स्कूल से अपने मोहल्ले से घर जा रही थी, तो कुछ लड़के बैठे थे और उनमें से एक लड़का जो कि बालिग था उसने उस लड़की पर डेरोगेटरी कमेंट किया, ए आइटम कहाँ जा रही है, ए आइटम कहाँ जा रही है।
हम्म ये आइटम कहाँ जा रही है?
तो बहुत बार लोगों को लगता है माल, आइटम, ये सब वर्ड, ये सब बोलने पे क्या होगा, कुछ होगा नहीं, छोटा मोटा हम किसी को थोड़ी ना कुछ कर रहे, टच कर रहे। लेकिन वर्ड्स भी उतना ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले प्ले करता है जितना कि आप किसी को टच करके हर्ट करते हो।
सीरियसली?
बिल्कुल। और ये कोर्ट ने भी बोला कि ये जो वर्ड यूज़ किया गया, ये वर्ड महिला को कहीं ना कहीं मेंटली प्रताड़ित करने के लिए जितना असर आपको एक टच नहीं करता उससे ज़्यादा आपको एक वर्ड करता है। तो जो वर्ड आइटम था उस पर उस पर छेड़खानी का मामला था। तो इस केस के बाद महिला ने अपने घर पे बताया, घर पे जाने के बाद पेरेंट ने केस की, केस में जो चीज़ें थी लड़की ने के साथ जो हुआ वो लड़की ने कोर्ट को बताया और वो के, केस में रजिस्टर्ड हुआ। फिर कोर्ट ने इस पर फैसला सुनाया।
हम्म
कोर्ट ने आरोपी को डेढ़ साल की सज़ा सुनाई है और ये सात साल बाद ये फैसला आया है।
इसका मतलब बेल हो गई होगी शुरुआत में तो, लेकिन अब दोबारा जेल जाना पड़ेगा।
बिल्कुल चिराग, अब जेल जाना पड़ेगा।
और सिर्फ क्या बोलने के लिए कि आइटम कहाँ जा रही है।
कहाँ जा रही है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप ऐसा मत समझिए कि आप कुछ बोल के बच जाओगे, किसी को माल, आइटम, ऐसे सब ये जो घिनौने शब्द है ये यूज़ करना किसी के लिए, देखिए जो वर्ड्स जिस जिस कंटेक्स्ट में बने सिर्फ वहीं यूज़ होने चाहिए।
यूजुअली जब आप बाहर जा रहे हैं या आप कभी, कई ऐसे लोग हैं जो इस तरह के वर्ड्स का यूज़ करते हैं।
बिल्कुल।
देखिए माल, देखिए क्या माल जा रहा है, हम बोलते हैं क्या जो है आइटम है या क्या पीस है।
बहुत सारे पिक्चर आप देखिए, बहुत सारे पिक्चर में विलन्स जब किसी को छेड़ना होता था किसी लड़की को, तो ये सब वर्ड्स यूज़ करते थे।
हाँ,
तो अब से ये वर्ड्स बन ही गए, मतलब बहुत सारे वर्ड्स ऐसे बन गए कि
अगर ये वर्ड्स लेडी को, लेडी समझ जाए, इमोशनल हो जाए, आपके खिलाफ कंप्लेंट कर दे तो आपको सज़ा हो सकती है। अब सवाल ये उठता है कि आखिर रेप और मोलेस्टेशन में क्या फ़र्क होता है।
बिल्कुल।
दोस्तों, हम यूजुअली जब बातचीत कर रहे होते हैं प्रवेश, लड़कियों से भी बातचीत कर रहे होते हैं, कई बार तो मजाक मजाक में पता नहीं क्या क्या बोल देते हैं, वो एक वो एक अलग चीज़ है।
बिल्कुल। बहुत बहुत लोग, जब तक लड़की आपके चीज़ों से कंफर्टेबल है कोई प्रॉब्लम नहीं, आपने हंसी मजाक आपके साथ है।
हम्म
अब आप इंटेंशनली किसी का विनय भंग करने के लिए या किसी को जानबूझकर मेंटली या फिजिकली टॉर्चर या जो भी सेक्सुअली असॉल्ट करने के लिए कोई भी चीज़ कर रहे हैं ऐसी जिससे महिला को लगे।
हम्म हम्म तो अब तो अब सवाल ये उठता है कि ऐसे कौन से वर्ड्स हैं, अगर मान लीजिए जाते जाते मैंने किसी महिला को या आपने किसी महिला को ये सब कुछ बोल दिया, ए माल, ए पीस कहाँ जा रही है, ए तू तो बड़ी सेक्सी लग रही है, कई बार लोग ऐसा भी बोल देते हैं, मतलब एक ये भी एक डेरोगेटरी सेंटेंसेस हैं।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। वो वो उस लड़की उस लड़की के उस टाइम के परिस्थिति पे था कि उस लड़की को, जैसे मैं किसी लड़की को, अगर मैं किसी थर्ड पर्सन नहीं है, इस लड़की को जानता नहीं और मैं ज़बरदस्ती उस पर ये कमेंट करूँ कि ए, ए सेक्सी या कुछ भी जो भी ऐसे वर्ड्स, तो वो लड़की मेरे खिलाफ एक्शन ले सकती है, वो मेरे खिलाफ जाके कंप्लेंट फाइल कर सकती है और उस पर सब।
हम्म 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 ठीक है। दूसरा केस दूसरा केस ये होता है कि अब आप, ये तो हो गया आपने बाय वर्ड्स किसी को हर्ट कर दिया, मॉलेस्ट कर दिया।
बिल्कुल
अब आती है रेप की डेफिनेशन। क्या ऐसे छूना रेप है, या प्राइवेट पार्ट को छूना रेप है, या किसी को ज़बरदस्ती हग करना रेप है? क्या ये मॉलेस्टेशन है? मॉलेस्टेशन में भी डिग्री कितनी है मॉलेस्टेशन की, और रेप में भी डिग्री कितनी है, किस एक्सटेंट तक जाते हैं? कई आपने केसेस देखे होंगे, मुझे निर्भया केस याद आ रहा है, एक आरोपी था जिसने दरिंदगी की थी, रॉड डाली थी, चारों को हुई थी फांसी की सजा, सबको हुई थी।
बिल्कुल बिल्कुल, लेकिन सजा सजा का,
क्यों? क्या सबने पेनिट्रेट किया था? नहीं। सवाल ये उठता है कि जब आप क्राइम में एक शख्स दरिंदगी कर रहा है, रॉड डाल रहा है, और दूसरे शख्स ने एक लड़की का हाथ पकड़ा है, किसी ने सहमति हो रही है सबकी, कॉमन इंटेंशन जिसे कहते हैं।
और अगर आप मतलब क्राइम में मैं इजी वे में समझाना चाहूँगा। अगर समझिए बैंक में चोरी हो रहा है और आप क्यों ना वो गाड़ी के ड्राइवर हो, अंदर चोरी कोई और कर रहा है बैंक में और वो आपकी गाड़ी में लेके जा रहा है, आप भी उसमें भागीदार हो, तो जो क्राइम उसने किया है चोरी करने वाले ने, उसकी सज़ा उस ड्राइवर को भी, क्योंकि वो वो सब चीज़ में इन्वॉल्व था, कहीं ना कहीं वो बैंक चोरी में पूरी तरह इन्वॉल्व था।
हम्म हम्म हम्म
इसी तरह जो गैंग रेप केसेस आते हैं, बहुत बार दलील दी जाती है कि ये तो साइड में खड़ा था, इसने तो सिर्फ हाथ पकड़ा था, इसने तो कुछ किया नहीं, लेकिन सज़ा पूरे लोगों को, क्राइम खड़े रह के देखना, आपके साथ आपके सामने रेप हो रहा, आप बैठे हो, तो आप भी सेम भागीदार हो उस चीज़ के।
मुझे याद है जब ये निर्भया केस हुआ प्रवेश, तो उसके बाद कानून भी बदला, उसके बाद जो सेक्शंस बने, कुछ कमेटीज की रिपोर्ट भी है जिसमें था कि आपने अगर लड़की को घूर भी दिया
बिल्कुल बिल्कुल, दस सेकंड से ज़्यादा अगर घुर जाए तो लड़की फाइन कर सकती है कि इसने मुझे बड़ी बुरी नज़र से देखा है।
और आपके ऊपर केस हो सकता है।
बिल्कुल बिल्कुल
सोचिए, तो क्या मतलब आंख बंद कर लें, या घूरना बंद कर दें, या ऐसा सोचना बंद कर दें, क्या करें?
बिल्कुल, कंट्रोल करना पड़ेगा, कंट्रोल करना पड़ेगा कि आपकी वजह से कोई लड़की अनसेफ ना फील करे, कोई लड़की ये फील ना करे कि आपकी नज़र उस पर बुरी है। अब देखिए, ये तो आप डिफाइन नहीं कर सकते कि उसकी नज़र कैसी है, क्या है क्या नहीं है, लेकिन लेकिन लेकिन
हम्म हम्म नहीं डिफाइन क्या, अगर आपने देख लिया और आपने बोल दिया कि मुझे घूर रहा है, फिर
तो सही बात है, अगर उसको आपका घूरना पसंद नहीं है तो उस पर भी आपके कहीं ना कहीं केस हो जाएगा।
हम्म चाहे वो घूर किसी और बात पर हो, आपने कोई
तो कंटेक्ट वो आप कोर्ट में जाके बताइए ना,
नहीं तो मुकदमा तो शुरू में हो जाएगा, तो जेल जाएगा वो, या बेल हो जाएगी उसकी।
हो जाएगा। तो देखिए बहुत बार तो होता है क्योंकि पर, अ, देखिए बे- बेल तो हो जाता है मोस्ट प्रोबेबली, क्योंकि ये केस में भी बेल हो गई थी ज़्यादा से ज़्यादा छः महीने, लेकिन जो कंटेक्स्ट आगे जाके केस तो चलने वाला है, सात साल बाद तीन साल बाद सज़ा तो होनी है।
हम्म हम्म अरे
जैसे इसने बोला, इसे लगा होगा बहुत छोटा सा वर्ड है कि क्या ही होगा।
तो क्या फिर लड़कियों से बात करना बंद कर दें, आंख आंख बंद कर लें अपनी?
नहीं, ऐसा नहीं है, आपके आपके तो इतने सारी दोस्त हैं, कोई आपको बोलती हैं?
नहीं।
नहीं, बिल्कुल। तो कंटेक्स्ट क्या है, देखिए कोई भी कोई भी बिना मतलब का पुलिस स्टेशन ऐसे ही नहीं चले जाता कि मेरे साथ ऐसा हुआ, डर होता है।
हम्म क्योंकि उसको भी डर होता है।
अब ये बात सही है, आपको वो लड़की को भी बात अपनी रखनी पड़ती है सामने, बहुत सारी चीज़ें बतानी पड़ती।
हम्म हम्म
इन्वेस्टिगेशन दोनों तरफ से होता है।
हम्म
पुलिस, गाजियाबाद का केस था, झूठा आरोप लगाया लड़की ने, पुलिस ने केस प्रॉपर हैंडल किया।
हम्म हम्म हम्म।
उसी तरह ये सब केसेस में भी गवाह सब देखा जाता है, क्या था, लड़के क्यों बैठे थे।
हम कोशिश ये करेंगे अपने व्यूअर्स को ये बताने के लिए कि आखिर वो कौन कौन सी कैटेगरी है जिसमें आप फंस सकते हैं।
बिल्कुल।
आप लड़की को दस सेकंड तक ना घूरें, आप लड़की को डेरोगेटरी कमेंट्स ना करें, आप टच तो बिल्कुल ना करें, ठीक है, आप लड़की को हग ना करें ज़बरदस्ती, मतलब ऐसे ना करें लड़की को।
आप आप लड़की को आप लड़की को कमेंट्स ना करें।
और पेन, मैं तो पेन, मैं तो कह रहा हूँ पेनिट्रेट के बाद भी, मतलब उससे पहले की स्थिति भी खतरनाक है।
मैं तो बोलता हूँ बिना मर्जी, मैं तो बिना मर्जी के, मैं तो बोल रहा हूँ बिना मर्जी के आप कुछ ना करें, बिना।
कई बार मर्जी मर्जी के तो कई बार मर्जी के भी हो जाता है गड़बड़।
तो वो वो एक्सेप्शनल केस होते हैं, वो तो कोर्ट फिर देखता है, आगे जाके डिसाइड करता है। जैसे हमारे यहाँ एक कानून है कि शादी का झांसा देकर मेरे साथ सेक्स किया और बाद में मुझे मेरे से शादी नहीं, तो बहुत सारे केसेस में ऐसे होता है, ये बहुत सारे देश में कानून लागू भी नहीं होता, लेकिन इंडिया में चल रहा है वो बात अलग है।
ये तो कहानियाँ होती हैं। हम्म
लेकिन ये देखिए सिर्फ लड़कों के साइड से है, लड़कियों पे केस नहीं होता। कोई लड़का जाके बोल दे तो उस पर कोई सेक्शंस नहीं है, कोई केस नहीं है।
हम्म
हाँ, हो सकता है कि धोखाधड़ी ये सब का मामला, लेकिन वो भी इस सेक्शंस में तो नहीं बैठते।
हम्म।
अब बात आ जाती है कि ये आप बोल रहे हो कि क्या मतलब कैसे कोई लड़का, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। देखिए बहुत लोग नहीं बोलते, बहुत लोग खुल के बात नहीं करते कि कोई क्या करे। देखिए आपकी चीज़ें अगर देखिए आप कोई अननोन है तो आप उससे डिस्टेंस मेंटेन करके रखिए। हाँ, आपकी कौन सी चीज़ किसी को बुरी लग जाए इस पर आप बोल नहीं सकते, लेकिन आप जानबूझ के तो मत कीजिए।
एक चीज़ और भी है,
देखिए कोई भी बिना मतलब का कोई,
ठीक है। दूसरी चीज़ दूसरी चीज़ अब ये हो गई वर्बल, आपने किसी को कह दिया, आप टेक्स्ट भी ना करें। आप टेक्स्ट करके ये मत लिख दीजिए किसी को कि यार तू तो बड़ी माल लग रही है, अरे आपने खुद सबूत दे दिया।
बिल्कुल बिल्कुल, ये ये मैं केस ये मैं केस बताना चाहूँगा। टेक्स्ट में ही कुछ ऐसे वर्ड्स थे, कमेंट्स लिखा गया था जिसके बेसिस पे उस आदमी पे कंप्लेंट हो गई थी। कमेंट्स में उसने कुछ वैसे वर्ड्स लिख दिया था, अ, यही डेरोगेटरी लड़की के हिसाब से कि वो वर्ड्स देखिए बहुत जनों को आप, बहुत सारे एक्ट्रेस खुद को सेक्सी बोलना, उनको सेक्सी बोलोगे तो आप बहुत अच्छा फील करती है, लेकिन आप ऐसी लड़की को बोल रहे हो जो ये सब चीज़ों से नहीं है।
बताओ। आजकल लेकिन एक ट्रेंड और भी है, लोग कहते हैं यार ये लड़की बड़ी बुरी मान जाती है, यार मैं तो इसको वैसे ही बोला था। भाई ठीक है, बुरी मान जाती है तो उसको बुरा लगा इसलिए उसने बुरा माना।
बिल्कुल, वो वो आपसे उतनी चीज,
आप वो वो अलग एक माइंडसेट की लड़की है, आपने अगर उसको ऐसा बोला और उसको बुरा लगा तो आप उसको रिगार्ड कीजिए कि ठीक है, एग्री।
ये केस ये केस ये केस में भी देखना पड़ेगा, ये जो केस में क्या आइटम किधर जा रही है। जिसने बोला था, जिस शख्स ने, वो पहले भी एक दो बार इसे छेड़ चुका था।
हाँ। हम्म तो इसका मतलब हैवी चलता हुआ।
तब लड़की, हाँ, फिर उसे लगा कहीं ना कहीं टॉन्ट मारने में क्या जाता है, रास्ते से आ जा रहा है। जैसे लफंगों का काम क्या होता है, लड़कियां आ जा रही हैं टॉन्ट मारते रहेंगे। तो इन लफंगों के लिए ये मैसेज है कि बेटा तुम ऐसे सब वर्ड अब यूज़ करो, तुम्हें पता चलेगा।
तो इसके बारे में हम आपको डिटेल में बताएंगे ऐसे कौन कौन से वर्ड्स हैं जिनसे आपको बचना है।
क्या मतलब ऐसी क्या क्या चीज़ें जो आपको कानून के घेरे में ले सकती है और आपको लगेगा नहीं ये तो नॉर्मल है, लड़कियों के फोटो पे कमेंट कर देता हूँ, कुछ भी कर देता हूँ।
हाँ।
आज मैं आ, मैं आज उर्वशी की स्टोरी कर रहा था जो अभी वर्ल्ड कप मैच देख के आए, तो उनके फर्स्ट कमेंट सेक्शन पे एक आदमी ने बहुत भद्दा सा कमेंट लिखा था।
हम्म
एक्चुअली मैंने फोटो देख ली और मैंने पढ़ लिया।
हम्म
मैं तो उस आदमी को बोलूँगा आप भी जा सकते हो। <laughs> हाँ, मतलब ये ऐसे सब, वो अभी एक्ट्रेस अभी ध्यान नहीं दे रही, लेकिन अगर वो चाहे तो आप पे कंप्लेंट कर सकती है।
हम्म तो कहने का मतलब यह है कि हम्म
जो आदमी, मैं एक बार बताना भी चाहूँगा चिराग जी, हाँ उन्होंने फ़ोटो डाली थी, देखो ये फ़ोटो है एंड इसके जस्ट पहला ही कमेंट होगा,
हम्म हम्म हम्म
ये कहाँ गया,
हाँ, बड़े अजीब अजीब कमेंट्स कई लोग कर देते हैं और कई लोग ऐसे कमेंट्स करते हैं जो ऑब्वियसली बाद में जाकर उनकी हरकतें जो है वो, अब देखिए my girlfriend ये लिखा है कि तुम्हारी इतनी हरकतों की वजह से dash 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 one.
बिल्कुल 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 बहुत, बस आगे कमेंट में बिल्कुल
अब सोचिए इस तरह के आप कमेंट्स अगर लिख देंगे तो आप फंस सकते हैं। तो कहने का मतलब है ये मैं आपको डिटेल में बताऊंगा ऐसे कौन कौन से वर्ड्स हैं, कौन कौन सी परिस्थितियां हैं और क्या मैसेज करने से, बोलने से,
सब सब कुछ भी आप किसी के किसी के बारे में सोशल मीडिया में लिखने से,
छेड़ने से, शारीरिक उसको टच करने से कौन कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो रेप की कैटेगरी में है,
बिना टच किए भी ऐसे मतलब मोलेस्टेशन के कैटेगरी में जा सकते हैं आप।
बताएंगे आपको डिटेल में।
बिल्कुल।
अगली वीडियो देखते रहिएगा।